असलामलेकुम स्टूडेंट्स कैसे हैं आप सब मेरा नाम है बिसमा असकर मैं आपको यहाँ पर पढ़ा रही हूं हमारा चाप्टर फॉर ऑफ केमिस्ट्री ग्रेट 10 और अब हमने इस लेक्चर में क्या करना है हमने बुक में हमारी जो टॉपिक्स हैं उससे रिलेटिट पूछे जा सकते हैं उससे रिलेटिट कुछ एंसी क्यूज होंगे जो सॉल्फ करके हमें और बहतर आइडिया हो जाएगा कि पेपर में किस तरह से पूछे जाते हैं तो इन सब चीज़ों को डिसकस करने के लिए आए चलते लेक्चर की तरफ तो स्टूडेंट्स अब हम जो फाइनल आपका टॉपिक है ना हाइड्रोकार्बन जिसमें ऐा जाते हैं उससे रि इलेटिट क्वेस्टन सॉल्फ करेंगे और हम देखेंगे की और किस किस तरह के कुछेंज होते हैं जो के पेपर में बूछे जाते हैं ठीक है उसके लिए हम चलते हैं क्विज की तरफ आपको नज़र आ रहा होगा कि एलकीन भी टॉपिक में लिखा हुए क्यूंकि हम थोड़े से क्वेश्चन उसके भी सॉल्फ करेंगे ज्यादा इंपॉर्टेंट पेपर में जब आते हैं इसलिए हमने उसके भी साथ साथ लेके चलने है फर्स्ट क्वेश्चन की चलते हैं हम मतलब होता है reduction और addition of oxygen का मतलब होता है oxidation ठीक है यह दो ऐसे concept है जो एक दूसरे के opposite है नाम नहीं भोलना बाकि अगर हम options को देखें oxidation मैंने आपको अल्रेडी बता दिया कि यह होता है addition of oxygen ठीक है यह है हम addition of hydrogen की बात कर रहे हैं हमने reduction reactions क्योंकि पढ़े हैं तो इसलिए हमें पता है कि यहां पे addition of hydrogen means reduction यह terminology है chemistry terminology है इसको याद रखने है ठीक है यह हमारा mcq हो गया next की तरफ चलते हैं और पस next question is which is used as antifreeze तो students जब हम alkenes के uses पढ़ रहे थे तो उसमें हमने बहुत सारे ऐसे पढ़े थे alcohol जो आपकी first two options हैं इनकी बात करें तो यह use होते हैं as solvents ठीक है मैंने आपसे पहले भी कहा है कि जितने भी आपके पास polar solvents होते हैं आपके पास non polar solvents जितने भी होते जिन में सिर्फ और सिर्फ organic compound जो कर non polar हैं वो डिजॉल्व हो सकते हैं उनके नाम याद रखा करें क्योंकि बहुत लिमिटेट से नाम है मतब बहुत जादा नहीं हैं लेकिन यह है कि आपने first year में फिर second year में इनी नामों को बार बार रिवाइज करना है ठीक है तो डाइथा organisms और इस तरह की चीजों को केल करने के लिए यूज होता है ठीक है आखरी चीज़ है इताइलीन ग्लाइकोल विच कैन बी यूज एज एस एंटी फ्रीज और यह सारी की सारी चीज़ें आपने याद रखनी है इनकी मैनुफैक्चरिंग ही यह इथीन से है तो हम आपस correct option क्य है correct option है option number D जिससे हमें पता लग जाता है कि antifreeze के तौर पर क्या चीज़ यूज होगी इथाइलीन ग्लाइकोल जब मैं आपको यूज इस पढ़ा रही थी तब भी मैंने यूज इस बहुत डिटेल में बढ़ाए थे ताके आपको यह चीज़ें भूले ना आप हमारी एक दिफा फिर से रिवाइज हो गई है next question की तरफ चलते है which compound is used for welding purposes welding के लिए क्या जरूरत है बहुत जादा हीट की जरूरत है बहुत ही जादा फ्लेम की जरूरत है ठीक है अगर हीट नहीं है प्रॉपर फ्लेम नहीं है प्रॉपर तो इसका मतलब है welding का काम तो नहीं हो सकता हमने किस चीज़ का फ्लेम पढ़ा था हमने ऐसी टाइलीन का फ्लेम पढ़ा था ठीक है flame में हमने क्या बात की थी कि यह काइन है ठीक है जो कि जब हीट अप होता है यह जब इसको आप जलाते हैं कमश्चन का प्रॉसेस करते हैं तो एक्जोथर्मिक इतना ज्यादा है वो रियाक्शन कि आप उसको इंप कर लीश कर लेते हैं ठीक है और इसकी वज़ए से आपके पास काम हो जाता है तो आप देखें मिधेन की बात नहीं है ठीक हम यह वह किसको बात करें हमें के यह आपके यह ने कल जाता है जब भी हमने ने क्देंग करनी है उसके लिए तो यहांपर वह वो फेलीग के लि option on you know हो इताइलीन पे canfuse नहीं होना ही थाएलीन आपके पास इताइलीन का डूसरा नहीं ठीक हिए यह 1000 का सेकंडिने में ठीक है एहीं क्या है जीजए एतीन के alkeys हम किसकी बात करें हम करें अलकाइन की बात तो इस वज़े से AoP नमबर सी हमारा बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है ठीक है अब हम चलते हैं नेक्स एम्जी की तरफ नेक्स एम्सी यूज विच फॉल्विंग डज नॉट अकर फ्री इन नेचर हमने जब काइन्स की डीटियल पड़ी थी और मैंने आपको बताया था कि जब भी आपने स्ट्रक् में और यह बहुत ही जादा कंबाइंड फॉर्म में तो हो सकते हैं मतलब यह के स्टूडंस आपने याद रखना यह फ्री क्यूं नहीं है इसकी रीजन पता होनी चाहिए यह नेचर में फ्री इस वजह से नहीं होता क्योंकि ऑल्रेड़ी इसके कितने बांड हैं तीन में आपसे शका का इधाईलीन इथीन का दूस्टा नाम एक उसको सकत करना है ऐक के साथ पना तीन कहाना थीका बात परत जरु प्रोपैलीन है और परतें नहीं करना लास्ट आप्शन है पेंटीन वह भी एकल्कीन हम इसकी बात करें बात करें इसज्ट हमारे पस का सही है इसकी जगा एरकाइन लिखा होता लिए नाम है ठीक है यह बात समझ में आगई अब हम चलते हैं एक्स्ट क्वेश्चन की तरफ और नेक्स्ट क्वेश्चन इस डाय मिथाइल एसी टाइलीन इस ऑल्सो कॉल्ड जब हमने लकाइन का टॉपिक स्टार्ट किया था उसने मैंने आपको कुछ स्ट्रक्चर बना के दिखाए थे फोर कार्बन आपको बता चिए हमने उसके बाद क्या किया है कि है हीडरोकार्बन के चप्टर में भी प्रैक्टिस किय ऑप हम यह देख लेते हैं कि स्ट्रक्चर कि एक स्थे तो थाइल नहीं रहेगा वह कार्बन ग्रुप बन जाएगा जो के इस थाइल होता है तो अब यह आपके पास पर उप्शन पर गोर करें तो अप्शन का मतलब है यहां पर तू कार्बन एक्टम्स की बात हो रही है आप यह देखे ना कितने carbon atoms की बात हो रही है आपकी options में propion में 3 carbon की बात हो रही है butine का मतलब है 4 carbon atoms hexine का मतलब होता है 6 carbon atoms ठीक हो गया अब क्योंके देख ले carbon atoms का number तो मैंने आपको बता दिये ये हैं वो सारे carbon atoms अब आपके पास मैंने जो इस्ट्रक्चर ड्रॉ किये इसमें देखें कितने carbon हैं इसमें आप देख सकते हैं 4 carbon atoms है तो इसका मतलब है option वो वाली correct है जो हमें indicate करके बता रही है कि ये 4 carbon वाला compound है और वो option हमारे पास C है जिसमें के butine लिखा हुए ठीक है ये बात समझ में आ गई अब हम चलते हैं next question की तरफ next question is also called ये एलकेन के दूसरे नाम अलकीन का दूसरा नाम और ये सब बहुत important है ठीक है एलकेन का दूसरा नाम आप सब को याद होगा पैरफिन्ज हैं क्योंकि वह को लीस्ट्री एक्टिव होते हैं second option paraffin है alkane के बारे में और last option में आप देख लें उदर भी एक alkane ही mentioned है हमसे किसका पूचा गए हमसे पूचा गए के लकाइन का दूसरा नाम और लकाइन का दूसरा नाम है acetylene क्योंकि पहला compound जो एलकाइन का है वो acetylene है इसी वज़से सारे के सारे alkynes को भी acetylene कहते हैं ठीक हो गया अब चलते है next question की तरफ general formula of alkynes is general formula students बहुत important है alkyn का भी alkyn का भी और alkyn का भी paper में जो बहुत ही the most asked question in the past papers is the difference between alkyn, alkyn and alkyn जब आप इन तीनों की बात करते हैं तो general formula तो जाई से बात आप लिखेंगे general formula नहीं लिखेंगे तो आप इनको सही तरह से define नहीं कर सकेंगे ठीक है अब सबको याद होगा general formula क्या होता है cn h2n plus 2 आपके पास alkyn का जनल formula है cn h2n कोई plus minus में चीज नहीं आएगी तो यह alkyn है और अगर cn h2n minus 2 हो जाता है तो इसका मतलब है यह alkyn है जो के आप देख सकते हैं हमारे पास option number d है ठीक है माइनस प्लस इस तरह से भी दिए वे जो भी numbers दिए वे और से देखने यह ना हो कि आप सिर्फ माइनस को देखें अगला डिजट ना देखें और फिर इस तरह से आप question को गलत करते हैं ठीक है सारी options को मैं हमेशा कहती हूं पढ़ के answer लिखा करें फिर आपको पता लगता है से class of compounds जो के देते हैं तो आप सबको समझ में आगया होगा कि वह हैं ठीक है किस तरह से है क्योंके अल्रेडी कार्बन के चार बॉंड पूरे हैं इसी वज़े से कोई एक बॉंड टूटे गा तो वहां कोई और चीज आके substitute हो जाएगी chemical terms में यह चीज याज रखने chemistry language में इ कर सकेंगे ठीक है substitution reaction याज रखने है students alkane की property क्योंके कार्बन के four bonds already complete होते हैं with different atoms ठीक है अब हो different atoms hydrogen भी हो सकता है कार्बन भी हो सकता है लेकिन double or triple bond में क्या होता है कि double or triple bond में सिर्फ एक कार्बन के साथ क्योंके दो या तीन bonds होते हैं इस वज़े से हम कहते हैं कि वह बिल्कुल class ही चेंज हो जाती है अब double or triple bond में क्या होता है या क्या करेंगे bond टूटेगा और वहां पर आके अब कोई नई चीज आड हो जाएगी जब दूशे जाते हैं तो इन ड्याक्षन में स्पेसिफाय जरूर कीजेगा अगर अ करी आक्शन हो तो क्यूशं करें कि सब्सिटेशन रियक्शन होई ट इस में भी specify करें कि यह कौन से reaction से addition reaction ठीक है इसका मतलब है हम आपस a option correct है क्योंकि substitution reaction सिर्फ और सिर्फ alkane ही देते हैं अब हम चलते हैं next question की तरफ next question is cng stands for cng natural gas related बात है आप सब को पता है कि natural gas को fuel form में जब convert करना है ताके वो use की जा सके तो हम उसको एक process से गुजारते हैं जिसके क्या करते हैं उसको compress करते हैं इसी वजह से cng नाम आ जाता है जिसकी फुल form होते है compressed natural gas यह बात याज़ रखनी है combustion natural gas carbon natural gas या cool natural gas c से मिलता जुलता या c से start होने वाला कोई भी और word यहां पे add नहीं हो सकता ठीक है compressed natural gas इसका formula है इसका पूरा का पूरा abbreviation है यह चीज याद रखनी है पेपर में cng का भी पूछा जाता है lpg का भी पूछा जाता है तो इसलिए इन दोनों की form जो है full form वो याद रखनी है ठीक है next question की तरफ चलते हैं तो order of reactivity of halogen halides with alkenes is ठीक है अब हमने यह देखना है कि hydrogen halides की the order of reactivity of hydrogen halides with alkenes is हमने यह देखना है कि hydrogen halides की alkenes की साथ reactivity क्या होती है तो hydrogen halides की होते हैं सबसे पहले तो यह आपको पता होना चाहिए hydrogen होगा साथ कोई भी halogen attach होगा जिसको हम x से denote कर देते हैं ठीक है इसकी जो reactivity मैंने आप सबको बताया था कि अगर आप halogenes को periodic table में देखें तो आपका जो periodic table में ग्रुप है group no.17 उसमें जो elements इस form में आते हो है पहले fluorine, chlorine, bromine and then iodine लेकिन अगर आप इसकी reactivity की बात करें तो opposite चल पड़ें ठीक है पहले आपके पास hydrogen iodide आएगा सबसे ज़्यादा reactive फिर hydrogen bromide and then hydrogen chloride HCl least reactive होगा ठीक है alkenes के साथ इसी वजह से आप देख रहेते हैं इन में से कौनसी option है जो इस concept के साथ match करती है first option देखे hydrogen iodide is more reactive than hydrogen bromide ये बात ठीक है next option देखे hydrogen bromide is less reactive than hydrogen iodide तो ये बात वलत है hydrogen iodide is more reactive ठीक है HCl is more reactive than HPR, HPR से ज़्यादा reactive नहीं है HCl ज़्यादा reactive नहीं बलके कम reactive है last option is HPR is less reactive than HCl तो HPR ज़्यादा reactive है we already know that इसका मतलब है कि हमारे पास first option बिल्कुल correct है ठीक होगे अब हम चलते हैं आगे और हमारे पास अब जो यहाँ पर questions है students उनमें है liquid alcanes have carbon atoms ranging from liquid alcanes की बात हम करेंगे देखें मैंने आपको पहले भी बताया है कि जो जैसे जैसे carbon का number change हो रहा होता है ना वैसे वैसे इनकी physical state change होती है अब जो तो first in the series beginning में आ रहे हैं यह सारे के सारे gases होते हैं middle में जाके आपके पास liquids आ जाते हैं और जितने भी high molecular mass वाले होते हैं वो solid form में होते हैं ठीक है तो liquid form में क्या आपने याल रखने सी 1 से 4 तक आपके पास गैसे से 5 से 10 तक आपके पास liquids होंगे अब सी 5 से लेहदा अगर कोई option चली जाती है तो वह आपके पास आ जाएंगे solid form में अगर आप फर्स्ट आप्शन देखे सी 4 तो सी 6 इसमें सी 4 आपको पता है कि क्या है वो गैस है सी 5 चले लेकिन सी 6 तो फिर solid वो लिक्वड में आ जाते हैं लेकिन हमने एक गैस तो काउंट कर ली ना हम सिर्फ और सिर्फ लिक्वड केंस की बात कर रहे हैं इसी तरह अगर आप थर्ड ऑप्शन देखें सी 8 लिक हैं ठीक हो गया यह बात समझ में आ गई नेक्स्ट टुडेंस हमारे पास अब शॉर्ट क्वेस्टेंस हैं शॉर्ट क्वेस्टेंस देख लेते हैं फरस्ट इस राइड डाउन मॉलीकुलर और स्रॉक्ट्ट्रल फॉर्मूला बताने तो ठीक है हम यहां पर लिखते हैं स्क् प्सक्राइब के चैकर रोग़ार हैं तो हैं आपके पास हो गया ऐपके इत्के लिक्ते क्वेश करें और स्रॉक्ट्रल फॉर्मूला की अलग थिए ठीक है नेक्स्ट इस इसको डिफाइन करना है की आपने बताना है कि इसके अंदर functional group कौन सा है कौन सा functional group है ट्रिपल बॉंड है ट्रिपल बॉंड की वज़े से हम इनको कहते हैं साथ ही साथ यह बिल्कुल different functional group है यह बात भी specify करनी है फिर आपने बताना है कौन सा होता है इथाइन होता है विच कंसेस्ट आफ टू कार्बन एटम्स आपको सामने अभी हमने बनाया है पिछले question में और इसके लावा आपने यह भी बताना है जो आपको मैंने चार इस ड्रॉक्टर करवाई थे नहीं जिस तरह हैं अगर आप वह चारों structure जासे कि उसमें जरूर करें अलकेन की बात हो तो structure रॉजरूर करें अलकीन की बात हो तो करें अलकाइन की बात हो तो भी structure लाजमी ट्रॉक करें ठीक है last question is how hydrocarbons are used as a fuel तो hydrocarbon कैसे फ्यूल के तौर पर यूज होते हैं यह तरह यूज होते हैं students के ना hydrocarbon fuel है इसकी burning हो जाएगी burning कैसे होगी oxygen की presence में होगी क्या चीज बनेगी carbon dioxide water और heat ठीक है अब हमने क्या बात पड़ी थी हमने पड़ा था कि यह reaction बहुत ही जादा exothermik होता है exothermik का मतलब है कि यह reaction अपने अंदर से बहुत जादा heat निकालता है जिसकी वजह से क्या होता है कि यह transportation में भी यूज हो सकता है घरों में भी यूज हो सकता है उससे related भी questions आ जाते हैं उसको भी revise करना है और अगर यह वाले सारे आपने कर ली है तो इसके लावा वह वाला जो पार्ट है उसको नहीं छोड़ना उसको एक दफा रिवाइस कर लें यह हमारा जो इस chapter से related topics थे quiz के वो complete हो गए तो students हमने जितनी बाते की है अभी अभी quiz में हमारे यह बहुत important थी pointers जितने मैं आपको बताती हुना question solve करवाते हुए यह लाजमी अपने notes में लिख लिया करें क्योंकि अगर अभी इनको आप लिख लेंगे तो बहुत असानी होगी इन notes को review करने में paper से पहले तब आपको चीजें जादा अच्छी याद भी रह जाएं झाल